नमस्कार, मैं हूँ समो समद की रसोई में। दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है। आज अपन बनाएँगे मटर की पूड़ी। तो चलो, मैं कैसे बनाती हूँ घर पे मटर की पूड़ी, आपको भी बताती हूँ।
देखिए, मैंने मटर लिए हैं। ऐसे मैंने देखो पहले से ही मैंने तोड़ के रख रखे हैं आपको दिखाने के लिए, आपको बताने के लिए मैंने इसमें डाले हैं। तो इसको अपन हल्के हाथ से ऐसे दो टुकड़ों में तोड़ देंगे। अपन चेक कर लेते हैं, कई जैसे बच गए हैं तो अपन ऐसे भी इसको तोड़ सकते हैं। क्या मिक्सी में आप हल्का दरदरा इसको पीस सकते हो, लेकिन ऐसे ज़्यादा टेस्ट आएगा। ये मैंने आधी किलो मटर लिए हैं, अब इसमें निकाल लेती हूँ। या छोटा माम दस्ता हो उसमें भी आप कूट सकते हो इनको। मैंने गैस ऑन कर दिया है, तेल रख दिया है मैंने, एक से दो चम्मच तेल लिए हैं। और अब तेल को अच्छी तरह गर्म होने देते हैं। तेल अपना अच्छी तरह गर्म हो गया है, इसमें जीरा डाल देती हूँ। हाँ जी, जीरा अच्छी तरह पक गया अपना। अभी थोड़ा सा मैंने एक चम्मच के करीब धनिया लिया सूखा। आपके पास ये नहीं हो तो आप पिसा हुआ धनिया भी डाल सकते हो। और इसको मैंने क्रश कर लिया है। अब इसी के अंदर डालूँगी मैं एक प्याज और एक हरी मिर्ची, और इनको अपन ब्राउन कर लेते हैं। एक मिनट के एक मिनट के लिए इनको अच्छी तरह भून लेते हैं। बिल्कुल कम आँच कर रखे मैंने। देखिए हल्का हल्का ब्राउन हो गया अपना। अभी इसके अंदर अपन जो ये मटर तोड़े थे ये डाल देते हैं और इनको भी भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए, इसे जितना भी इनके अंदर पानी हो वो पूरा सूख जाए। देखिए हल्के हल्के अपने मटर सॉफ्ट होने लग गए हैं। तो अब इसमें अपन मसाला डालेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आपको ज़्यादा तीखा चाहिए तो आप ज़्यादा डाल सकते हो। और एक से डेढ़ चम्मच डालूँगी मैं नमक। हल्दी नहीं डालेंगे अपन इसके अंदर। और इसको अच्छी तरह मिला लेंगे और पकने देते हैं। इनको अभी एक से दो मिनट के लिए और पकाएँगे।
इतना अच्छा सा कलर लग रहा है। अभी हल्के हाथ से अपन इसको एक बार दबा लेंगे, जिससे एक में एक हो जाए मसाला और सब चीज़ें। बिल्कुल सॉफ्ट हो गए अपने। इसमें थोड़ा सा नमक और मिर्ची और डाली थी दोस्तों मैंने, क्योंकि मेरे को थोड़ी सी तीखा ही मसाला बनाना था, तो इसलिए आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हो। अब इसके अंदर डालूँगी मैं थोड़ा सा गरम मसाला, इसका थोड़ा सा टेस्ट और बढ़ाने के लिए। मिक्स कर देंगे। देखिए बिल्कुल सूखा सूखा मसाला हो गया। अपन को बिल्कुल सूखा मसाला बनाना है, जिससे अपन आटे में भरे तो अपनी वो आटे में पानी सा नहीं रहे। और अब इसमें डाल दूँगी मैं फ्रेश हरा धनिया और गैस को बंद कर दूँगी और उसको ठंडा होने देते हैं। ये देखिए मैंने एक बाउल में निकाल लिया अपना मसाला। अब इसकी पूड़ी बनाना चालू करते हैं। आटा जो अपन नॉर्मल पूड़ी का लगाते हैं वैसे ही लगा ले और अपन को छोटी सी पेड़ी बना के इसके अंदर मसाला भर लेंगे दबा दबा के। और इसको कचौरी जैसे बंद कर लेंगे। और इधर मैंने तेल गरम कर लिया, अच्छी तरह तेल गरम हो गया, इसमें थोड़ा सा डीप करेंगे अपन और एक बार अंदर का मसाला सेट कर देते हैं इसमें। फिर हल्के हाथ से इसको बेल लेंगे। ज़्यादा मोटी नहीं बनाएंगे, नहीं तो खाने में अच्छी नहीं लगेंगे। फिर डाल देते हैं और मीडियम आंच कर देंगे गैस की, जिससे अपनी अच्छी तरह पक जाए। और ऐसे मैं दूसरी बना के तैयार कर लेती हूँ। ये चेक कर लेते हैं कि अच्छी तरह फूल गई अपनी। इस साइड से पलट देते हैं। और इसको सिकने देते हैं, दूसरी बेल के तैयार कर लेते हैं।
छोटी बड़ी आप अपने हिसाब से बना सकते हो, जैसे आपको चाहिए पूड़ी। और ये दो तो ज़रूर ट्राई करना, सर्दियों में बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि सर्दियों में मटर अच्छे आते हैं, ताज़ा मटर। कितनी अच्छी सिक्की अपनी तैयार हो गई, बिल्कुल कचौरी जैसी लग रही है। और इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। और ऐसे ही मैं अब बाकी पूड़ियाँ बना लूँगी। ये देखिए, मैंने मटर की पूड़ी बना के तैयार कर ली है पूरी। मैं तो ये टमाटर की चटनी के साथ खाते हैं हम लोग तो। आप अचार के साथ या टमाटर की चटनी बना के उसके साथ भी खा सकते हो। और ये देखिए, तोड़ के भी दिखाती हूँ आपको कितनी अच्छी बनी है, सॉफ्ट एकदम। ये देखिए, अपना अच्छा तरह मसाला इसमें पूरी में आ चुका है।